Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, अभी MCC का शेड्यूल जारी नहीं हुआ है, इसमें अभी थोड़ा सा समय लगेगा, यानी कि MCC की जो Counselling है वो 5 अगस्त के बाद भी स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। तो इसमें MCC के शेड्यूल से पहले कुछ स्टेट ने अपने नोटिस जारी कर दिए हैं। हालाँकि उनके स्टेट की अभी Counselling तो स्टार्ट नहीं हुई है, लेकिन कुछ स्टेट के registration हो रहे हैं और कुछ स्टेट के नोटिस आ गए हैं। तो इनमें जिन जिन स्टेट्स की Counselling अपडेट्स है उसमें उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, केरला और पुडुचेरी स्टेट हैं। तो उत्तर प्रदेश स्टेट ने अभी Counselling के सारे रूल्स चेंज कर दिए हैं इस बार। जो पिछले साल रूल्स काफी कुछ और हुआ करते थे और इस बार रूल्स कुछ और हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में सारे रूल्स बताऊँगा कि क्या उत्तर प्रदेश स्टेट के रूल चेंज हुए हैं। कर्नाटका स्टेट ने भी अपने application form के लिए एडिट विंडो ओपन किया है। इसके न्यू एप्लीकेशन के लिए अभी जल्दी ही विंडो स्टार्ट होने वाला है। केरला स्टेट के लिए भी कुछ स्टूडेंट्स के फॉर्म में मिस्टेक्स है, वो 29 जुलाई तक वो अपने जो पूरी कर सकते हैं, कमियाँ हैं वो। पुडुचेरी स्टेट ने भी Counselling के regarding नोटिस निकाल दिया है। तो देखते हैं इन स्टेट्स की क्या क्या अपडेट है और उत्तर प्रदेश स्टेट ने Counselling के क्या रूल चेंज किए हैं इस बार। तो आप Counselling के बारे में जानकारी चाहते हैं तो MCC स्टेट और ayush वेटनरी की बुक अवेलेबल है हमारे पास। इस बुक में जो ऑल इंडिया की बुक है उसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 के लिए, round wise, category wise, college wise cut off दी गई है 4 साल की, जिससे आप अपने ऑल इंडिया रैंक से Idea लगा सकते हैं कि पिछले ऑल इंडिया रैंक में कौन सा कॉलेज स्टूडेंट को मिला था, वही इस बार आपको मिलने की पॉसिबिलिटी है। इसमें राउंड वाइज Counselling प्रोसेस के बारे में समझाया गया है, fees, Seat Matrix, बॉन्ड और अदर काफी इंफॉर्मेशन है। चॉइस लिस्ट आपको इस प्रकार से मिलेगी जो आपको काफी हेल्प मिलेगी उसमें चॉइस फिल करने के लिए 2024 के लिए। इस प्रकार से कट ऑफ दे रखी है। AIIMS JIPMER के बारे में भी जानकारी है, Central Pool Quota के भी बारे में जानकारी है। Counselling प्रोसेस को एक फ्लो चार्ट से समझाया गया है कि कैसे Counselling प्रोसेस है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह के बारे में सभी के बारे में समझाया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। हर एक स्टेट की बुक में कट ऑफ वगैरह, प्रायोरिटी, इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट और Counselling प्रोसेस के बारे में समझाया गया है। ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही मोर पर आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का लिंक आएगा, किसी एक लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, हमारी पेड सर्विस लिमिटेड है। अब बात करते हैं Counselling के बारे में। तो MCC का अभी Counselling स्टार्ट नहीं हुआ है और बाकी हम स्टेट की Counselling के बारे में एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले यूपी स्टेट की Counselling के बारे में देखते हैं। तो यूपी स्टेट ने रूल्स वगैरह सब कुछ अपलोड कर दिए हैं अपने वेबसाइट पर और इसमें जो रूल ऑल इंडिया के हुआ करते थे वो सेम रूल अभी यूपी स्टेट ने अपने first round, second round, third round की Counselling, stray round की Counselling में भी यही रूल लागू कर दिए हैं। थोड़ा सा इसमें स्लाइटली चेंज है, वो मैं आपको बता देता हूं क्या चेंज है इसमें। तो ऑल इंडिया की तरह ही इसने Counselling प्रोसेस डाल दिया है। अभी पहले ये अलग से हुआ करता था यूपी स्टेट का। बाकी स्टेट की भी मैं आपको बता दूं कि बाकी स्टेट के धीरे धीरे Counselling प्रोसेस चेंज हो रहे हैं। काफी स्टेट्स के Counselling प्रोसेस तो पहले ही ऑल इंडिया के रूल के समरूप थे, जैसे कि राजस्थान में भी जो ऑल इंडिया में रूल था, राजस्थान में भी वही था, हरियाणा में भी वही था, बिहार में भी वही हो गया था, उत्तराखंड में भी वही था। तो बाकी सारे जो बचे हुए स्टेट हैं उन्हें में भी इस बार हम पॉसिबिलिटी मान रहे हैं कि ऑल इंडिया के रूल की तरह ही सारे स्टेट के रूल भी हो जाएंगे। तो यूपी स्टेट का first round का अगर हम रूल देख लेते हैं तो first round को इस बार फ्री एग्जिट कर दिया है। पहले ये फ्री एग्जिट नहीं हुआ करता था। first round में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई थी वो seat लेनी ही पड़ती थी, नहीं तो उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाती थी। हालांकि वो second राउंड में नई सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन उनकी फोर मनी फॉरफिट हो जाती थी। अभी इस नए रूल में first round फ्री एग्जिट है। अगर आप admission नहीं लेते हैं आपको कॉलेज अलॉट होने के बाद, तो आपकी सिक्योरिटी फॉरफिट नहीं होगी, आप second राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। ये government और private दोनों की कंडीशन में ऐसा ही है। second राउंड की बात करें तो second राउंड में first round के सारे रजिस्टर्ड कैंडिडेट second राउंड में एलिजिबल हैं, चाहे किसने admission लिया है चाहे नहीं लिया है, दोनों तरीके के कैंडिडेट ही second राउंड में एलिजिबल हैं। अगर second राउंड में आपको कॉलेज अलॉट हो जाती है, second राउंड में कॉलेज अलॉट हो जाती है और उस पर ज्वाइन कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। अगर ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, आप थर्ड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। ये यहाँ पर second राउंड का रूल है इसमें। अब थर्ड राउंड के रूल की बात कर लेते हैं तो थर्ड राउंड का रूल ये है कि अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाती है और आप उस कॉलेज को छोड़ देते हैं, कॉलेज अलॉट हो जाती है और उस कॉलेज को छोड़ देते हैं, तो आपकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी। government की कंडीशन में अगर आपने पहले admission ले रखा है और पहले admission ले रखा है और fees वगैरह जमा कर रखी है तो वो fees वगैरह सारी आपकी जब्त कर ली जाएगी। लेकिन private की कंडीशन में आपकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी, उसके साथ में आपने अगर admission ले रखा है तो आपकी 50% fees भी जब्त हो जाएगी यहाँ पर। तो ऐसा रूल है थर्ड राउंड के लिए। अगर आप थर्ड राउंड में seat को छोड़ते हैं तो आपकी, आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। इसी प्रकार से अगर हम stray vacancy round का देखते हैं, हाँ एक ये है कि यहाँ पर अभी जो second राउंड, थर्ड राउंड के अंदर seat अलॉट होगी, उसके बाद seat वैकेंट होगी, तो स्ट्रे राउंड में जो रिजर्वेशन रूल्स हैं वो इस प्रकार से होंगे। एसटी की seat एसटी में पहले कन्वर्ट होगी, एससी की seat एससी में कन्वर्ट होगी, यूआर की यूआर में होगी, ओबीसी की ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस की ईडब्ल्यूएस में। फिर भी अगर एसटी की सीटें वैकेंट रह जाती हैं एसटी में कन्वर्ट करने के बाद तो एससी में कन्वर्ट होंगी और बाकी सारी यूआर में कन्वर्ट हो जाएँगी ये। अब बात करते हैं stray vacancy round की। तो stray vacancy round में अगर किसी कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है, वो कैंडिडेट यहाँ इसमें seat ज्वाइन नहीं करता है तो उसकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी, वो अगले साल की Counselling के लिए बैन कर दिए जाएँगे। तो ये रूल है यूपी स्टेट के। तो ये यूपी स्टेट के रूल हैं। admission के लिए ऐसा है कि आपको पहले registration करना है यूपी स्टेट का, जब registration ओपन हो जाएँगे उसके बाद में आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड में टेंथ की और ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होती है। इसके बाद में अगर कोई रिजर्व कैंडिडेट है यूपी स्टेट के तो उनको कैटेगरी का सर्टिफिकेट अपलोड करना है और डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर किन के लिए लागू होता है तो वो उनको अपलोड करना होता है। अभी डोमिसाइल सर्टिफिकेट किन किन के लिए लागू है, जिन कैंडिडेट ने इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास अगर यूपी स्टेट से कर रखी है तो उनको डोमिसाइल की जरूरत नहीं है। अगर दोनों या दोनों में से एक कोई अदर स्टेट से कर रखी है तो डोमिसाइल की जरूरत होगी यहाँ पर। तो यूपी स्टेट के कैंडिडेट यहाँ के government medical college में admission ले सकते हैं, लेकिन यूपी स्टेट के private medical college में admission सभी स्टेट के कैंडिडेट ले सकते हैं। यहाँ डोमिसाइल और इलेवन ट्वेल्थ का कोई यहाँ पर बाध्यता नहीं है। अब हम बात करते हैं आगे सिक्योरिटी मनी आपकी फॉरफिट की, कि आपकी सिक्योरिटी मनी कब कब फॉरफिट होगी। तो मैंने आपको बताया first round में आपकी कोई सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होगी, आपको कॉलेज अलॉट होता है ज्वाइन करते हैं कोई दिक्कत नहीं, नहीं ज्वाइन करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। second राउंड में अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है ज्वाइन नहीं करते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। ऐसे ही थर्ड राउंड का रूल है, ऐसे ही स्टे राउंड का रूल है। लेकिन अगर आपने first round में seat ज्वाइन कर ली, second राउंड में अगर दो दिन पहले, second राउंड स्टार्ट होने से दो दिन पहले seat छोड़ते हैं तो कोई किसी प्रकार की आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होगी, वो आपकी वापस मिल जाएगी सिक्योरिटी मनी। अगर आपने फर्स्ट और second राउंड में दोनों में ज्वाइन कर लिया है और थर्ड राउंड के दो दिन पहले, थर्ड राउंड स्टार्ट होने के दो दिन पहले अगर आप seat को छोड़ते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी। government की कंडीशन में सारी आपकी fees फॉरफिट हो जाएगी, लेकिन private की कंडीशन में 50% seat आपकी, 50% fees आपकी फॉरफिट होगी। ऐसे ही स्टे वैकेंसी में है, स्टे वैकेंसी में आप फिर बैन भी कर दिए जाएँगे एक साल के लिए नेक्स्ट Counselling के लिए। तो ये यहाँ फॉरफिट के रूल्स हैं इसमें। तो ये मैंने सारे आपको बता दिए हैं कैसे आपने यहाँ से रिजाइन करना है। रिजाइन के रूल भी बता दिए हैं, फिर भी आप रूल यहाँ से पढ़ सकते हैं, इसकी वेबसाइट पर ये सारे रूल्स दिए गए हैं इसमें। तो इस प्रकार से ये नोटिफिकेशन है। अब ये इसका Counselling प्रोसेस क्या रहता है वो मैं आपको बता देता हूं। अगर किसी कैंडिडेट ने registration कर दिया, उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स मैंने जो बताई वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए, इसके बाद इसमें ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होते हैं नोडल सेंटर पर। नोडल सेंटर आपको उसी समय चुनना है जब आप registration कर रहे होते हैं। तो नोडल सेंटर जैसे ही आपने चुन लिया, उसके बाद में नोडल सेंटर द्वारा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किए जाते हैं। अगर ऑनलाइन ही होते हैं वो, अगर उनमें कोई कमी है तो आपको मेल द्वारा सूचित कर दिया जाता है और उनको आप री अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे ही आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो government की कंडीशन में आपको जो कंसर्न medical college है उसमें जाकर के admission लेना है।
आपको उतनी ही डीडी डिपॉजिट करनी है और private की कंडीशन में आपको नोडल सेंटर पर जाकर के admission लेना है। फिर आपका अगर admission कंप्लीट हो जाता है second या थर्ड राउंड में, तब आपको कॉलेज में जाकर के admission लेना है। अब सिक्योरिटी मनी की बात करें तो इसकी जो registration चार्जेज हैं वो टू थाउज़ेंड रुपीज़ हैं और सिक्योरिटी इसमें जो government की कंडीशन में है थर्टी थाउज़ेंड है, private medical college की कंडीशन में टू लाख है और डेंटल की कंडीशन में, private डेंटल की कंडीशन में वन लाख है। मैक्सिमम fees यहाँ एलिजिबल रहती है। कहने का मतलब अगर किसी कैंडिडेट को यूपी का कैंडिडेट है और government में भी admission लेना है और private में भी admission लेना है तो इस कंडीशन में उसको दो लाख रुपए ही डिपॉजिट करने पड़ेंगे, नहीं कि उसको दो लाख तीस हजार जमा करने पड़ेंगे। उनको सिर्फ दो लाख रुपए ही जमा करने हैं, यानी कि मैक्सिमम fees ही डिपॉजिट करनी होती है। यहाँ पर यूपी स्टेट के लिए मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर 26 private medical कॉलेजेज हैं, तीन चार कॉलेज और आने की इस बार पॉसिबिलिटी है। government medical college भी इस बार 11 से 13 medical college आने की पॉसिबिलिटी है। अब इसमें जो private कॉलेजेज हैं, इनमें दो प्रकार की private कॉलेज हैं। जो नॉन माइनॉरिटी कॉलेज हैं वो 26 कॉलेजेज हैं, उनकी fees कम है, उनकी fees 60 लाख पूरा पैकेज बैठ जाता है। इसमें अलग-अलग fees है तो 60 से 70 लाख पूरा पैकेज बैठ जाता है, जिसमें हॉस्टल मैस वगैरह सब कुछ आ जाता है। अलग-अलग कॉलेज की अलग-अलग fees है। पांच नॉन माइनॉरिटी सॉरी माइनॉरिटी कॉलेज हैं, इनकी fees थोड़ी ज्यादा है, इनमें नॉन माइनॉरिटी कैंडिडेट का भी कोटा है और माइनॉरिटी कैंडिडेट का भी कोटा है। तो इस प्रकार से यूपी स्टेट में आप admission ले सकते हैं। इस बार रूल चेंज हो गए हैं। अब मैं आपको बताऊं कि इस रूल से क्या फायदा होगा या क्या नुकसान होगा। तो यूपी स्टेट से इस रूल में मेरे को कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि यूपी स्टेट की Counseling के बारे में हमने दो तीन सालों से देखा है कि यहाँ first round में चाहे government की कंडीशन हो चाहे private की कंडीशन हो, उसमें कट ऑफ first round में ज्यादा first round में कम जाती है, second राउंड में उससे ज्यादा जाती है और थर्ड राउंड में उससे भी ज्यादा कट ऑफ जाती है और स्टे में तो और भी ज्यादा चली जाती है। तो ये रूल से मेरे को ऐसा कोई नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें जो रूल है वो तीन राउंड तक आप अपग्रेड करवा सकते हैं। तो तीन राउंड तक अगर आप अपग्रेड करवाते हैं तो first round में ही कट ऑफ कम जा रही है तो second राउंड में ज्यादा जा रही है, तो अपग्रेडेशन से इतना फायदा होगा नहीं, क्योंकि first round में आपको कॉलेज मिल गई, second राउंड में अपग्रेड होने के चांसेस नहीं होते हैं इसमें। मेरे ख्याल से इस रूल से भी इतना ज्यादा फायदा नहीं होगा स्टूडेंट को। अपग्रेडेशन रूल से जो फर्स्ट में स्टूडेंट अपग्रेड करके second में जा सकता है, second की seat को अपग्रेड करके थर्ड राउंड तक अपग्रेड कर सकता है, लेकिन stray round में इसमें अपग्रेड करने का कोई चांस नहीं है यहाँ पर। तो ये मैंने यूपी स्टेट की आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहाँ दे दी है। बाकी स्टेट्स के रूल जैसे भी चेंज होंगे मैं आपको बता दूंगा। अब बात करेंगे हम कर्नाटका स्टेट के बारे में। तो कर्नाटका स्टेट के बारे में हम अगर बात करते हैं तो इसमें जो रूल्स हैं कर्नाटका स्टेट के, वो रूल से अलग हैं जो ऑल इंडिया की Counseling होती है। तो हो सकता है इस बार भी कर्नाटका स्टेट ऑल इंडिया के रूल के मुताबिक चल जाए या अपने पहले वाले रूल ही फॉलो करें तो ये तो आने वाले समय में जैसे ही इसके रूल्स आएँगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, जल्द ही इसके एक दो दिन में रूल आ जाएँगे। यहाँ पर वो कैंडिडेट्स के लिए application form का एडिट लिंक ओपन किया है जिन्होंने ऑलरेडी application form फिल कर रखा है, वो एडिट कर सकते हैं अपने फॉर्म में। अभी फ्रेश registration स्टार्ट नहीं हुए हैं, हो सकता है ये मेरे वीडियो बनाने के बाद ही इसके फ्रेश registration स्टार्ट हो जाएँ, तो जैसे ही इसके फ्रेश registration स्टार्ट हो जाएँगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। यहाँ 26 कॉलेजेस नॉर्मल Fees की हैं ओपन कोटा में, अदर स्टेट का कोटा होता है यहाँ पर कर्नाटका में। Fees यहाँ की 60 लाख तकरीबन पड़ती है, सभी कॉलेजेस की एक ही Fees है, लेकिन यहाँ पर जो हॉस्टल और मेस है वो अलग है। यहाँ पर 26 कॉलेजेस के साथ में यहाँ पर 6 कॉलेज ऐसे हैं जिनकी Fees नॉर्मल से ज्यादा है, यानी कि 16 लाख से 20 लाख के बीच में है। तो वो कॉलेज आप लेते समय ध्यान रखना है कि ये कॉलेज तो आप फिल नहीं कर रहे जिनकी Fees ज्यादा है यहाँ पर। तो कर्नाटका स्टेट में भी admission ले सकते हैं, ये एक अच्छा स्टेट है। इसके बाद में नेक्स्ट में हम बात करते हैं केरला स्टेट की। तो केरला स्टेट में registration दो बार ओपन हो चुके हैं, अभी registration ओपन होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है यहाँ पर। लेकिन जिन्होंने पहले registration कर रखा है और उनके फॉर्म में अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो एक लिस्ट दे रखी है कि इन इन कैंडिडेट्स के फॉर्म में मिस्टेक है, तो उस लिस्ट में आप अपना नाम चेक कर लें या फिर आप लॉगिन करके चेक करेंगे तो मेमो में आपका जो भी डिफेक्ट है वो यहाँ पर दिखाई देगा। ये डिफेक्ट आप 29 जुलाई तक कंप्लीट कर सकते हैं। 29 तक जुलाई तक कंप्लीट करने के बाद में मेरिट लिस्ट जारी होगी केरला स्टेट की। केरला स्टेट की कॉलेजेस के बारे में मैं बता देता हूं। यहाँ 19 कॉलेजेस हैं और इसमें 15 परसेंट all india quota 2019 से शुरू हुआ है private कॉलेजेस के लिए, और इनकी जो Fees पड़ती है वो 50 से 55 के बीच में Fees पड़ेगी यहाँ की कॉलेजों की। आपको यहाँ के कॉलेजों की Fees तो तकरीबन सेम है, कुछ कॉलेजों में थोड़ा बहुत फर्क है, हॉस्टल मेस अदर Fees में थोड़ा सा अंतर है। तो सब कुछ अगर मिला के देखें तो साढ़े दस तकरीबन इनकी Fees बैठ जाती है पर ईयर की। तो ये केरला स्टेट के बारे में जानकारी है। अब हम बात करेंगे पौंडीचेरी स्टेट की। तो पौंडीचेरी में जो private कॉलेजेस हैं, यहाँ तीन private कॉलेजेस हैं पौंडीचेरी में। जो इसकी Fees है वो ट्यूशन Fees पिछले ईयर तक ये 16 लाख थी, लेकिन तीन साल से वही Fees आ रही है अभी, इसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ था। हो सकता है इस साल कोई इसमें इंक्रीमेंट हो जाए। हॉस्टल और मेस अलग है यहाँ के तीन कॉलेजेस के लिए। इस प्रकार का नोटिस इसकी वेबसाइट पर शो हो रहा है, तो वो नोटिस आप देख सकते हैं कि इसके registration फॉर्म है वो जल्दी स्टार्ट होंगे। इसका इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी कर दिया है, तो इसकी वेबसाइट पर आप इसका इंफॉर्मेशन ब्राउजर देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये जानकारी थी इन चार स्टेट्स के बारे में। बाकी स्टेट्स के बारे में जैसे जैसे जानकारी मिलेगी, MCC की जो Counseling स्टार्ट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके रूल चेंज होंगे तब भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट तक इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिल सके। बाकी अगर Counseling के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने बुक का लिंक आपको दे दिया है, वहां से डाउनलोड करके आप जानकारी ले सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।